Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम ग्यारहवां मॉक टेस्ट डिस्कस करेंगे नेट के एग्ज़ाम्स के लिए। तो इस मॉक टेस्ट में भी मैंने लगभग सभी टॉपिक्स के जो क्वेश्चन हैं वो इंक्लूड किए हैं। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अगर आपने हमारी पहले की एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप ज़रूर देख लें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन ये है, और मैं बता दूं कि ये उच्च शिक्षा प्रणाली से है, यानी हायर एजुकेशन से पहले क्वेश्चन मैंने डाले हैं इसमें, और उसके बाद आपको teaching aptitude, फिर Research Aptitude और फिर पीपल एंड एनवायरनमेंट के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन आज का ये है कि निम्नलिखित में से किसे कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सैडलर आयोग को जो है कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको उच्च शिक्षा के बारे में पहली नीति के रूप में माना जाता है? तो इसका सही आंसर है option number C, Elephantine sorry Elphinstone report को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग 10+2+3 के लिए एक अग्रगामी माना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सैडलर आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आयोग की रिपोर्ट को शिक्षा और राष्ट्रीय विकास रिपोर्ट के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोठारी आयोग को। I hope कि आप इसका आंसर जो है गेस कर रहे होंगे। तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में वर्ष 1972 में 10+2+3 शिक्षा संरचना पर राष्ट्रीय समिति की स्थापना की गई थी? तो इसका सही आंसर है option number A, doctor P D Shukla. Next question है, स्वतंत्रता के बाद सरकार या उसकी एजेंसियों द्वारा कई आयोग स्थगित किए गए थे, जिनका वर्णन नीचे दिए गए गया है। इन आयोगों को उनके स्थापित किए जाने के क्रम में लिखिए। तो ऐसे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ये आ, पहले से ही क्रम में दिए गए हैं। पहले पे विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग आएगा, दूसरे पे माध्यमिक शिक्षा आयोग और फिर शिक्षा आयोग। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट, अब जो क्वेश्चन आएंगे वो शिक्षण अभिवृत्ति या कहें कि शिक्षण अभिक्षमता से हैं, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं teaching aptitude. तो क्वेश्चन ये है पहला, निम्नलिखित में से किस कक्षा या कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए सूक्ष्म शिक्षण सबसे अधिक उपयोगी होता है?
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्राथमिक और उच्च दोनों कक्षाओं के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय ने 1961 सूक्ष्म शिक्षण की अवधारणा को प्रतिपादित किया था? तो इसका सही answer option number A, Stanford विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अनुदेशात्मक प्रक्रिया किस शिक्षण प्रतिमान का मुख्य घटक है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, मूलभूत शिक्षण प्रतिमान। तो अगर आप इन सभी का एक्सप्लेनेशन वीडियो देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है प्लेलिस्ट का। लगभग आपको नेट के फर्स्ट पेपर के लिए जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी पर वीडियो मिल जाएगी। तो क्वेश्चन ये है कि जॉन डेवी ने शिक्षा के क्षेत्र में किस बात पर अधिक बल दिया है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, क्रियामूलक ज्ञान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विधि से परिसंवाद या विचार गोष्ठी को संबंध करके देखा जा सकता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, परिचर्चा विधि में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण में छात्रों से प्रश्न करने का कौशल सबसे अधिक उपयोगी क्यों माना जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि शिक्षण में छात्रों की सक्रिय भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए, ठीक है ना, इसको जो है उपयोगी माना जाता है। अब यहाँ पर शोध वाले क्वेश्चन आ गए हैं, यानी Research Aptitude के। तो पहला क्वेश्चन ये है कि मौलिक अनुसंधान कौन सी क्षमता को दर्शाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नए सिद्धांतों की व्याख्या करना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्ययन का खोजपूर्ण, वर्णनात्मक, विश्लेषणात्मक या भविष्य सूचक अनुसंधान का वर्गीकरण किस आधार, किस पर आधारित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उद्देश्य पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अनुसंधान विधियों में से कारणता के संबंध में सबसे महत्वपूर्ण प्रमाण कौन सा है? ओके, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इनमें कोई नियंत्रण समूह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से या निम्नलिखित में से कौन सी अनुसंधान विधि को नियंत्रित अवलोकन कहा जा सकता है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, क्षेत्र प्रयोग को। इन सब का एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी दे रखा है, तो वीडियो नहीं देखी तो आप उसे देख लें अभी। क्वेश्चन है नेक्स्ट, कार्य क्षेत्र पर आधारित अनुसंधान को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो इसका सही आंसर है option number A, option number A, अनुभव सिद्धि। ओके, अब पीपल एंड एंड एनवायरनमेंट के क्वेश्चन अब शुरू हो गए हैं, जिसे हिंदी में हम कहते हैं लोक विकास और पर्यावरण या लोक और पर्यावरण। तो पहला क्वेश्चन यह है कि सीसा का सेवन मुख्य रूप से किसे नुकसान पहुंचाना सॉरी पहुंचा सकता है? सीसा का सेवन मुख्य रूप से किसे नुकसान पहुंचा सकता है? तो इसका आंसर आपको बताना है। चलिए ये क्वेश्चन जो है मैं आपको देता हूं, आपको मुझे कमेंट करके इसका आंसर जो है बताना है कि इसका आंसर सही क्या होगा। आपने जितने भी मॉक टेस्ट देखे होंगे उन सभी में मैंने आपको कुछ कुछ क्वेश्चन दिए थे जिसके आंसर्स आपने बताए भी, और लेकिन जितने व्यू आए थे उतने आंसर उसमें नहीं आए थे। तो कोशिश ज़रूर करें जितने भी क्वेश्चन मैं आपको देता हूं आप उनके आंसर ज़रूर कमेंट करके बताया करें, ताकि इससे आपका ही रिवीजन होगा। ठीक है, तो अपनी कोशिश जो है वो जारी रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित भौगोलिक क्षेत्र में कौन सा जीवाश्म ईंधन के जलने से CO2 के उत्सर्जन का सबसे बड़ा स्रोत है? तो इसका सही आंसर होगा option number option number C, option number C इसका सही आंसर है, उत्तरी अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवाल भित्तियों को समुद्र का वर्षावन कहा जाता है क्योंकि, हमें बताना है कि ऐसा क्यों कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। परवाल में अत्यधिक सॉरी अत्यधिक जैव विविधता होती है, इस कारण जो है इसे समुद्र का वर्षावन कहा जाता है, परवाल भीति को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम, निम्नलिखित ग्रीन हाउस गैसों में से कौन सी गैस पूरी तरह से मानव जनित है? कौन सी गैस पूरी तरह से मानव जनित है आपको बताना है। आई होप कि आंसर आपने गेस कर लिया होगा। तो इसका सही आंसर है option number C, C F C, chlorofluorocarbon. Next question है, सुपोषण से संबंधित निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। अब ये कथन वाले क्वेश्चन दे रखे हैं, तो पहले हमें कथन को पढ़ना है और फिर हमें बताना है इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है। ठीक है, तो पढ़ लेते हैं। सुपोषण प्रक्रिया में जल में घुली ऑक्सीजन की मांग बढ़ जाती है, सही है ये। सुपोषण प्रक्रिया में जल में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा बढ़, एक मिनट, आ, सुप पहला मैं कथन पढ़ लूँ एक बार। सुपोषण प्रक्रिया में जल में घुली ऑक्सीजन की मांग बढ़ जाती है, ये सही है। सुपोषण प्रक्रिया में जल में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा भी बढ़ जाती है, नहीं ये गलत है। ठीक है ना, जल में घुली हुई जो ऑक्सीजन होती है उसकी मात्रा नहीं बढ़ती है। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस के द्वारा अधिकतम कालिक यानी कि सूट जो होता है, सूट उत्सर्जित होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ताप विद्युत संयंत्र जो होते हैं वहां पर सबसे अधिक जो कालिक होती है वो उत्सर्जित होती है। सो ये तो था हमारा वीडियो जिसमें मैंने चार टॉपिक के क्वेश्चन जो हैं आपको कवर करवाएं। ये एक प्रकार के मॉक टेस्ट की सीरीज़ है, एक ग्यारहवीं वीडियो थी ये, दस वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी थी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो डालें तब तक आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.